Hello friends, welcome back to the channel. मैं robin_dhiman आपका स्वागत करता हूं। और भाई इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लेटेस्ट न्यूजीलैंड ट्रैवल के बारे में। तो भाई बहुत रिक्वेस्ट आती रहती हैं, इसीलिए मुझे वीडियो बनानी पड़ती है। और बहुत सारे लोगों के सवाल सेम होते हैं, पता नहीं वो पीछे जाके वीडियोस नहीं देखते या फिर वो कहीं कुछ सर्च करते ही नहीं है, सीधा उठा के मैसेज कर देते हैं। तो भाई मोस्टली कई कई लोगों के कॉमन सवाल रहते हैं इसके इससे रिलेटेड, तो इससे रिलेटेड ही हम इस वीडियो में बात करेंगे। और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन भी आपको बताऊंगा कि हमने अपने एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने ट्रैवल भी किया है और जस्ट रिसेंटली वो पहुंचे हैं। तो भाई लेटेस्ट ट्रैवल अगर आपको करना है न्यूजीलैंड, तो सबसे पहले तो भाई आप अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो रेडी करो। देखो बहुत कई सारे लोग क्या सवाल पूछ रहे हैं अभी मुझसे, मोस्टली जो कॉमन है कि भाई हमें काफ़ी टाइम हो गया, वीज़ा हमारा आया हुआ है, हमने ट्रैवल नहीं किया, हमारा प्लान चेंज हो गया और कम से कम किसी के छः महीने हो गए, किसी के आठ महीने हो गए, किसी के दो महीने हो गए, वो ट्रैवल नहीं कर पाए और अभी उनको ट्रैवल करना है, तो वो ट्रैवल कैसे करें, तो ये सबसे बड़ा सवाल है। तो भाई मेन चीज़ क्या है, देखो ये इन सब सवालों का एक ही आपको आंसर है, आप लोग अपने वीज़ा को सबसे पहले तो वेरीफाई करो। अभी के टाइम में क्या इशू हो रहा है भाई मोस्टली लोगों का, मैं आपको बता दूं कि अभी के टाइम में जो मेन इशू हो रहा है वो लोगों का वीज़ा वेरीफाई नहीं हो रहा है। दैट मीन्स कि it can be a problem for you. अगर आप ट्रैवल करोगे इन फ्यूचर या अभी या बाद में कभी भी, तो वो वेरीफाई नहीं होगा। दैट मीन्स कि ये आपको प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप ट्रैवल करोगे उस टाइम पे, अगर आपने वीज़ा वेरीफाई नहीं किया तो। तो वीज़ा वेरिफिकेशन प्रोसेस एक अलग प्रोसेस है भाई, ठीक है, वो आप ज़रूर करो जाने से पहले, और सबसे इम्पोर्टेंट है कि वेरिफिकेशन आप ज़रूर करो। दूसरी चीज़ क्या है, अगर आपके पास डॉक्यूमेंट जो पूरे हैं, देखो प्लान आपका चेंज हो चुका है, जो आइटनरी आपने डाली थी उस टाइम पे वो तो अभी काम करेगी नहीं, आपको न्यू प्लान बनाना पड़ेगा। न्यू प्लान बनाओगे उससे पहले अगर आप वेरिफिकेशन आपकी हो जाती है, ओके, दैट मीन्स आप रेडी टू गो हो, आप जा सकते हो। अब आपको क्या करना है, अब आपको एक नया ट्रैवल प्लान बनाना है, आठ दिन का, दस दिन का, बारह दिन का, या जो भी है, या पंद्रह दिन का। तो वो ट्रैवल प्लान बनाओ, उसके अकॉर्डिंग आपको अपनी होटल बुकिंग करो, प्लान के अकॉर्डिंग ही होटल बुकिंग करो। अगर ऐसे कर लोगे तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रहता है, इन केस अगर आपसे इंटरव्यू होता है तो आप उनको एक्सप्लेन कर सको अच्छे से। आपके बिजनेस के डॉक्यूमेंट, आपके, आपके जहाँ आप सैलरी या फिर जो भी काम करते हैं उसके सारे डॉक्यूमेंट वो आप अपने पास रखो, ठीक है। ये सबसे ज़रूरी चीज़ें ये आपके पास होनी चाहिए। और जब भी आप ट्रैवल करोगे तो ये सारे डॉक्यूमेंट प्लस आपका ट्रैवल प्लान ये आपके पास होना चाहिए। डॉक्यूमेंट्स में वही आते हैं भाई, आपको जाने के ticket, return ticket, hotel booking, insurance और आपका पूरा ट्रैवल प्लान, उसके साथ कहाँ कहाँ पे आ जाओगे, कैसे कैसे और कब जाओगे, कब आप वापस आ रहे हो, ये सारा प्लान आपके पास होना चाहिए। अब कई कस, जो सब्सक्राइबर हैं वो क्या पूछते हैं कि भाई हमने एक बार ट्रैवल कर लिया, अब हमें दोबारा ट्रैवल करना है।
तो भाई देखो, जब आपने ट्रैवल कर ही लिया है, एक बार कंट्री में आप ट्रैवल करके आ चुके हो, अगर तो आपके पास एक मल्टीपल एंट्री वीज़ा है, ठीक है, वो वीज़ा के ऊपर लिखा होता है, आप चेक करना, मोस्टली लोगों को मल्टीपल एंट्री मिला है, तो जिनको वो वीज़ा मिला है वो मल्टीपल एंट्री पे डेफिनेटली दोबारा जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आप एक बार गए हो, बड़े अच्छे से ट्रैवल करके आए हो, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है भाई, आप डेफिनेटली 200% वहाँ पे ट्रैवल करके दोबारा ट्रैवल कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। उसमें भी जैसे मैंने आपको बताया कि आपका ट्रैवल प्लान जरूर आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तीसरी चीज़ क्या है, मोस्टली लोग अभी क्या पूछ रहे हैं कि भाई स्टडी पे हम जा रहे हैं, क्या हमें कुछ इशू आएगा, या work permit पे हम जा रहे हैं, क्या हमें इशू आएगा। तो भाई कोई ऐसा इशू वाली बात नहीं है, आपका इंटेंशन सही है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपके डॉक्यूमेंट सही है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, बस। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो काम है आप लोगों का वो सिर्फ और सिर्फ यही है कि वेरिफिकेशन आप ज़रूर करो। मोस्टली लोगों के पास पेंडिंग वीज़ा पड़े हुए हैं, अगर वो वेरीफाई नहीं होता है दैट मीन्स कि immigration ने हो सकता है कि आपका वीज़ा कैंसिल कर दिया ऑटोमेटिकली, या फिर डॉक्यूमेंट में कोई इशू हो तो हो सकता है कि उन्होंने कैंसिल कर दिया हो, और हो सकता है कि उसके रिगार्डिंग आपको कोई मेल भी आई हो। तो अगर मेल नहीं आई ना वेरीफाई हो रहा है, तब आपको क्या करना है, आपको इनको immigration को ईमेल करना है, तब कंफर्म करना है उनसे, ठीक है। तो अभी जो अपडेट थी वो लेटेस्ट वो यही थी भाई। तो कई सारे लोग ये सवाल पूछ रहे थे, तो कॉमन सा सवाल था काफ़ी सारे लोगों का, और सबको लगा कि हाँ तो ये इसका आंसर क्या होगा। तो भाई मैंने सबको ही मैंने बता दिया है, आप लोग जब भी ट्रैवल करो तो ये चीज़ आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। अगर आप ऐसे नहीं करेंगे तो हो सकता है कि आपको प्रॉब्लम हो। तो प्रॉब्लम से बचने के लिए भाई आपको क्या करना है, अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख ली है तो चैनल को सब्सक्राइब करना भाई, आप लोगों का अपना चैनल है, आप लोग इस इन्फॉर्मेशन शेयर करते रहते हैं, इंटरनेशनल ट्रैवल से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लोग शेयर करते हैं। कोई भी किसी को भी ट्रैवल करना है तो बड़े आराम से, और आप वीडियोस पूरी देखो, स्किप मत करो, उसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएगी ए टू जेड कि किसी कंट्री में ट्रैवल करने के लिए क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, immigration का प्रोसेस कैसा है, बोर्डिंग पास कैसे मिला, कौन सी एयरलाइन से गई, कौन सी एयरलाइन सस्ती है, कितने बजट में वो कंट्री हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें हम आपको इसी वीडियो में, इन्हीं वीडियोज़ में मिल जाती हैं। किसी का कोई भी डाउट रहता है तो भाई insta पे आ जाना, फॉलो करो, मैसेज करो। तो फॉलो जरूर किया करो भाई, नहीं तो मेरे पास रिक्वेस्ट जो स्पैम में आती है कई बार पता नहीं चलता, फिर आप बोलते हो कि यार मैसेज कर रहे हैं काफ़ी टाइम से। तो फॉलो करके फिर मैसेज किया करो ताकि जो मैसेज है वो आ जाए इनबॉक्स में और मैं आपको रिप्लाई करूँ। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye, thank you so much for watching, have a great day.